Hello friends, welcome back to my channel. Radhe Radhe आप सभी को। मैं आशा शर्मा आज आपको क्लास फोर्थ का चैप्टर नंबर सेवन, जो कि एक पोयम है और उस पोयम का नाम है Howmanygreensareinthepark, इस पोयम के क्वेश्चन आंसर डिस्कस करूंगी इस वीडियो के अंदर और आपको एक एक क्वेश्चंस के आंसर्स भी बताऊंगी, जिससे कि आपको इसके क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आ जाए। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं और आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको इस चैनल पर आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So let's start with the question number one of the chapter number seven, class four. The question one is, you can see on the screen, which shade of green does the speaker want for the house? यहाँ पे जो स्पीकर, मतलब जो इस पोयम के अंदर जो स्पीकर है, जो इस पोयम को डिफाइन कर रहा है, वो अपने घर के लिए किस टाइप की ग्रीन शेड चाहता है। सो, क्योंकि क्लास फोर का है तो हमने पॉइंट टू पॉइंट आंसर इसके रखे हैं। The speaker wants light green for the house, मतलब उसे कैसा रंग चाहिए अपने घर के लिए? लाइट ग्रीन्स। लाइट ग्रीन कौन से होते हैं? जो छोटे प्लांट्स होते हैं, क्योंकि जो बड़े प्लांट्स होते हैं according to the speaker, not to me, speaker के अकॉर्डिंग जो बिग ट्री होते हैं, टॉल ट्री होते हैं, वो डार्क ग्रीन होते हैं और जो लाइट ग्रीन होते हैं तो उनका वो होते हैं छोटे प्लांट्स। तो उसको अपने घर के लिए लाइट ग्रीन शेड्स चाहिए। Question number two, which kind of trees does the speaker tell us about? जो स्पीकर है वो हमें किस तरह के काइंड्स ऑफ ट्रीज, मतलब किस टाइप के पेड़्स हैं उसके बारे में बताता है। तो ये थोड़ा सा लेंथी है बट ज़्यादा नहीं है। The speaker tells us the darker green of the older plants that have flowered for many years because they tell numerous stories. तो वो हमें बहुत पुराने पेड़ों के बारे में बताता है जो कि क्या करते हैं, जो फ्लावर देते हैं कई सालों से, जिन पे फूल आ रहे हैं, क्योंकि वो बहुत ही ओल्डर प्लांट्स हैं तो वो कैसे कलर के हैं? डार्क ग्रीन कलर के हैं। और जो न्यू प्लांट्स हैं वो कैसे कलर के हैं? लाइट ग्रीन कलर के हैं। और वो ये कहते हैं कि ये जो जितने भी पुराने ओल्डेस्ट प्लांट हैं ये हमें बहुत सारी स्टोरीज बताते हैं अपने टाइम्स की। What do the oldest tree do? According to the speaker, what is the role of the oldest tree? मतलब जो पुराने पेड़ हैं वो क्या करते हैं?
The oldest tree hold up the sky and protect the earth. तो जो ओल्डेस्ट ट्री, क्योंकि बहुत बड़े होते हैं, बहुत ऊंचे होते हैं, काफ़ी लंबे होते हैं, तो स्पीकर के अकॉर्डिंग जो बड़े-बड़े पेड़ होते हैं वो आसमान को होल्ड करते हैं और जो अर्थ होती है उसको प्रोटेक्ट करते हैं। किससे? स्काई से। Question number 4 and the last question, क्योंकि इस पोएम में सिर्फ 4 ही क्वेश्चन आंसर हैं। बेसिकली जो मेन क्वेश्चन आंसर हैं, they are only 4 question answer in this chapter. Name 2 things the tree do. अब आपको बताना है कि पेड़ों के 2 काम बताइए, 2 चीज़ें जो पेड़ करते हैं। तो फर्स्ट है the trees hold the wind in their box. तो मतलब जो ट्रीज हैं, सबसे पहले काम क्या होता है कि वो अपनी टहनियों से विंड्स, जो हवाएं होती हैं, उनको होल्ड करते हैं, रोकते हैं। और क्या करते हैं? And offer to all kinds of birds, और जितनी भी टाइप्स की बर्ड्स होती हैं उन्हें ऑफर करते हैं। किस चीज़ के लिए? कि वो बर्ड्स उनके पेड़ों पर आकर अपने नेस्ट, अपने घोंसले बना सकती हैं और उनके घोंसलों को कोई भी हार्म ना पहुंचे, इसलिए हवा से, आंधी से उनके नेस्ट, उनके घोंसलों को बचाते हैं। तो ये दो टाइप के जो थिंग्स हैं, जो चीज़ें हैं, जो काम हैं वो पेड़ करते हैं, वो ये है कि सबसे पहले हवा को रोकते हैं अपनी टहनियों से और बर्ड्स को अपने पेड़ पर घोंसला बनाने की परमिशन, ऑफर्स देते हैं। तो ये 4 क्वेश्चन आंसर थे जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। आई होप आपको ये क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आ गए होंगे, आपको कोई डाउट्स नहीं होगा। अगर आपने इस चैप्टर की पोयम को अच्छे से रीड किया है तो आप इसको बहुत इजीली समझ पाएंगे। इस चैप्टर की वीडियो भी अवेलेबल है, एक्सप्लेनेशन वीडियो अवेलेबल है मेरी चैनल पर। If you want to watch then you can go and watch that video. But now this time question answer has been completed. So thank you so much for watching this complete video and Radhe Radhe आप सभी को। Have a good day to all of you.